हिंदु धर्म के अनुसार हमारा ब्रह्मान, धर्ती, जिवजन्तु, प्राणी और मनिश्य सभी का निर्मान आठ तत्वों से हुआ है इन आठ तत्वों में से पांच तत्वों को हम सभी जानते हैं आउ जानते हैं पांच तत्वों क्या है हिंदो धर्मे के अनुसार इस ब्रह्मान के उत्पत्विक्रम इस प्रकार है अनंत महत अन्दकार आकाश, वायू, अग्नी, जल, प्रत्वी अनंत जिसे आत्मा कहते हैं प्रत्वी, जल, वायू, अग्नी, आकाश, मन, बुध्धी और अहंकार यह प्रकति के आठ तत्व है उक्तसभी के उत्पत्ति आत्मा या भ्रहम की उपसीति के कारण है पहला प्रत्वी तत्व इसे जड़ जगत का हिस्सा कहते है हमारी देह जो दिखाई देती है वह भी जड़ जगत का हिस्सा है और प्रतवी भी इस से हमारा बोतीक शरील बना है लेकिन उसमें तब तक जान नहीं आ सकती जब तक чи अन्य तत्व उसका हिस्सा न बने। तत्व हुए है जाहें वो पानी हो भून हो वसा हो शरील में बनने वाले सबी तरह के रस और एंध्याइम और हुए यहीं तक हादेरिम अगनी से जल्त की उत्पत् sich पत्ति है लुब है हमारे शरी में अगनी उरजा की रुप में वित्यमान है यहारा आई तत्व उरजा उश्मा शक्ती और ताप का प्रतीक है। हमारे शरीर में जितनी भी गरमहत है वू सब अग्नी तत्व efficient बोजन को पच्छा कर शरीर को निरोगी रखता है थोधा वायू तत्वा की कारण है अम अगनी की ऊथ्पत्ती मानी गई है। हमारे शरीर में वायू प्राण वायू के रूप में विद्धिमान है शरीर से वायू के बाहर निकल जाने से प्राण भी निकल जाते हैं जितने भी प्राण है वह सब वायू तत्वा है धर्ती भी श्वास ले रही है वायू ही हमारी आयू भी है जो हम सास के रूप में हवा ओक्सिजन लेते हैं जिससे हमारा होना निश्शीत है जिससे हमारा जीवन है वही वायू तत्व है पाच्वा आकाश तत्व आकाश एक एसा तत्व है जिसमें प्रत्वी जल अगनी और वायू विद्धिमान है यहां आकाश ही हमारे बीतर आत्मा का वाहक है इस तत्व को महस करने के लिए साध्ना की जरूरत है यह आकाश तत्व अब्वोतिक रूप से मन में है जिसे आकाश अनन्त है वेसे ही मन की भी कोई सीमा नहीं है जिसे आकाश में कभी बादल कभी धूल कभी बिल्कुल साफ होता है वेसे ही मन में कभी सुख कभी दुख तो कभी बिल्कुल श तत्व अपना काम करते हैं शरीर जब नश्ट होता है तो उसके भीतर का आकाश आकश मिलीन हो जाता है वायू भी वायू में समा जाती है अगनी में अगनी और जल में जल समा जाता है अंत में बच जाती है राक जो धर्ती का हिस्सा है इसके बाद में कुछ है जो बच जाता ह उसे कहते हैं आत्मा इन्हीं पांच्ततों को सामुही कृप से पंच्तत्व कहा जाता है इन्हीं से धर्ती और शरीर में एक भी नहों तो बागी चारों भी नहीं रहते हैं किसी एक का बाहर निकल जाना ही मृत्यू है आत्मा को प्रकट जगत में होने के लिए इन्हीं पांच पंच्टत्व को सामुएक रुप से पंच्टत्व कहा जाता है इन में से धर्ती और शरीर में एक भी नहों तो बागी चारों भी नहीं रहते हैं किसी एक का बाहर निकल जाने से ही म्रत्यू हो जाती है आत्मा को प्रकट जगत में होने के लिए इन्हीं पंच्टत्व की आव झाल झाल